हेलो गाईज विल्कम बैट टू माई चैनल और मेरा कश्यो विलॉग में आपका स्वागत है और कैसे हैं आप लोग बताईएगा उमीद करते हैं आप सब लोग अच्छी होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो शाम का टाइम है सम्तिंग शे बज़ रहा है तो संडे का दिन है तो मुझे जन्वाइश्टीमी के लिए सामाल लेने कुछ जाना था मार्केट तो मैं रडी हो रही हूं तो क्योंकि जन्वाइश्टीमी में मेरे पती और मेरा बाबु जो है फास्ट रखता है मैं तो नहीं रखती हूं मैं तो कोई विब्रत नहीं रखती थी लेकिन अब थोड़े बहुत ही स्टार्ट भी किये हैं लेकिन मैं कोई विब्रत नहीं रखती थी तो मेरा बाबु और मे कशी जन्मा जन्मा कॉट कॉन रखता है तो हमारे क्या होता था कि वह पहले हमकरशरट का ब्र Gilbert रखते थे लोग बोलते थे कि जो हलग़ाइड मेरच नहीं रखता है तो मले भी में बहुत कम ही रखते हूं को assets नहीं रखती हूं तो और जिसने भी हमारी वीडियो को लाइक नहीं कहा तो हमारी वीडियो को लाइक कर दीजेगा क्योंकि आप लोगों के लाइक में कंजूसी कर जाते हो तो लाइक में प्लीज कंजूसी मत कीजेगा और जो भी कोई हमारी चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेजिएगा तो जिनों ने नहीं किया तो वो लोग भी कर लीजिएगा और औरमजे आप लोगों कि सपोर्ट की बहुत ज़्यदा जरूर है तो प्लीज आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए और अगर मैं से कहीं कुछ गलत हो रहागा तो प्लीज कमेंड करके मुझे ये भी बताइएगा कि मैं कहां गलत कर रही हूं क्या गलत कर रही हूं क्योंकि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता है अगर आप लोगों कुछ समझ भी आए तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइईगा तो मैंने ज्यादा मैक अप नहीं क्या आप लोग जानते हो और मैं मैक अप में कंजोन सी करती हो मैकप में कंजूसी क्या करती हूं क्रीम बघाने में तो मैंने एनली के वला ऑवल पाऊडर लगाया ।च जो जॉंसन बेभी काता है। और लिपिश्टि का यूज़ भी मैं बहुत कम करती हूं कभी कदार अगर मन हुआ तो कर लेती वरना वह भी मैं बहुत कम यूज़ करती हूं मैं मार्केट गई थी मार्केट में मैं वीडियो बनाने केलेगे बोल लेग थी, अपने पती देव से मुझे डाइट ने लेगए, मैं सुनते ही नहीं है, बोलते हैं जब देखो तब तुमें हो वीडियो यही बनाना रहता है और गुसा हो गया है, तो उन्होंने मेरी वीडियो कोई भी शूट नहीं की, जब उन्होंने शूट नहीं की, तो फिर मैंने भी ज़्यादा आगी नहीं बड़ी, तो मार्केट से मैं समान लेकर आई थी, दिखा तो नहीं पाई, क्योंकि आते ही काम में मुझे लगना था, खाना में बना कर नहीं छाओ से कई दी और वहाँ से बाबू ने चाओ इन मंगाई थी, तो मैं ये चाओ में लेका आई थी, तो वहीं हम लोग खाने जा रहे हैं, बागी मुझे खाना बनाना है खाना जादा नहीं बनाना है क्योंकि लंच में मैंने दाल चावल बनाया तो दाल चावल तो रखा हुआ है थोड़ा ही चावल मुझे कम पड़ेगा वैसे तो मैं ना भी बनाती क्योंकि हो अर्जेस्ट हो जाता लेकिन कल अब दोनु लोगों क वह फास्ट रहेगा तो जाइड सी बात है कि मुझे बनाना ही पड़ेगा तो चलिए मैं बना लेती हूं और अपना चाओमिन भी खा लेती हूं तो इधर जो मैं सामान लेकर आई थी केला लेकर आई थी और भगवान जी क्या जो कपड़े वगरा था है वो भी लेकर आई वै जरूर मिलेंगे तो यह केला वगएरा जो फल लेकर आई थी तो उसको मैं हटाकर अलग से बास्केट में रख ली थी यानि कि अलग टलिया में खुले में रख दूँगी ताकि वह खराब ना हो यानि कि जन्मा इस्टमी वाले दिन मेरा पूरा चल और प्रिशट चड़ान मैं बना रही हूं इसमें ज्यादा मसाला नहीं पसंद मुझे क्योंकि यह सिंपल सी होती है तो मुझे बहुत अच्छी लगती है और इधर मैंने जो है यह मिर्चे का अचार अचार के सब्जी बनाई थी इसको काट कर मैंने जीरा हिंग डाल कर साम को ही मैंने ऐसे यह ज़ीJan चावल बच्या अजय कि फटैंटा मेरस चावल मेरा बच्छा हूआ यह चावल मैंने ले होगा सकते हो जार को जाता है जब ठंदा चावल हो जाता थो यह चम जमा जमा सा हो जाता है तो यह कॉष्वा सी उसको हां से ही खाना पड़ेगा और बाकी थाच्速 होता ह तो एच्छा लगता है तो चलिए कोई बात नहीं हम लेडी जो को आदात ही होती है कि जो बच जाता है तो बचा हुआ खाना खाने की बाकी वह दोनों लोग तो नहीं खाते हैं यह जो बचा हुआ खाना होता है हम लेडी जी ही इसका बेडा पार लगाते हैं तो चलिए आज है आप लोग भी हमारे साथ डिनर करने के लिए दालि चावल है आलोब भुजिया है मिर्ची है तो अब लोग भी खानी जा रही दिए कवाया और एपने बते करते जा रही दी तो एा-धि के सूँ सबमाद अब लोग नियुज चल जाता था अब तो कपिल का सो आप तो अछा गया है क्योंकि चल लिए हम लोग बचार लेते हैं और मुझे भी किछन भी क्लीन करना है तो इदार मेरा ऑगा है तो मैं बरतन भी साफ करके रख दी हूं क्योंकि डिनर करने के बाद तुरन बरतन साफ करती हूं फिर किचन क्लियन करती हूं क्योंकि अगर मारनिंग में उटो तो किचन क्लियन क्लियन मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है और दिल भी खुष हो जाता है नहीं तो अगर बरतन या किचन गंदा होता है तो फिर मन द काउंटर साफ हो रहा है तो ज्यादा तो गंदा है नहीं क्योंकि चावल बनाए था और अलू की भुजिया बनाई हुई थी तो गिरा पड़ा इसमें कुछ है भी नहीं तो इसलिए मैं इसको जो हो है कि वह लेक कपड़ा की को कर उसी साफ कर लोगी सर्फ अगयरा जो डाल कर साफ करती हूं और नीचे पानी किरा होता है थो मुझे पोच्छा करना है मिद // पोचमी मारना है लेकिन व्योंकि के पहले मैं उसको पर भीझा समारकू दोंगे ताकि पानी गिरा हुआ है 1 वह साफ हो जाए फिर इसके बार पोच लगाने वह आसानी हो जाती है तो आपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजीगा और सॉरी आज मैं आप लोगों से बात ना कर पाई क्योंकि कुलर भी चल ला था इधार कफिल का सो भी चल ला था तो इसलिए फिर मैंने मैं मैं सोच ले थी मॉर्निंग में वीडियो की एंडिंग करूंगी लेकिन मॉर्निंग में भी उटी तो काम में लगई तो मुझे उसका ध्यान भी नहीं रहा तो चल यह खैर कोई बात नहीं मैं आज में तो यह कहां निश्टीटे कर दूँगी और यहां मैं बार-बार देख तो मैं जो सूट करना चाहती हूँ वो तो सूट होता नहीं और अलग से सूट हो जाता है तो उसी को मुझे अब बहुत देख कर सो समझ कर सूट करना पड़ता है तो चलिए अब मैं जो है फर्स पर जो पानी मगरा गिरा हुआ है उसको क्लीन कर लूँगी उसके बाद करने करना पड़ता है मुझे की कहां सही से क्या चीज़ सूट हो रहा है तो मुझे काफी देख कर सोच समझ कर सूट करना पड़ता है तो चलिए कर कोई बात नहीं और अब मैं चलती हूँ और मिलूंगी आप लोगों से अपने नेश्टी वीडियो में अपना ध्यान रखि तब तक के लिए बाबाई गुड़ाइक स्वेटेश